नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब का सब्सक्राइब को पूरा देखिए कोई भी आपता फीडबैक है कोई सजेसिन है तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर रता ही है अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर करने जिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टाइब कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे हैं यूटू में फोलो करते हैं तो प्लीज येवाला प्री पेलिग्रम चैनल जरूर ज्यान करेगा सारे नोटिफिकेशन सारे अप्डिट यही सब्सक्राइब कर दोस्तों आप सभी का स्वागत था इक जान्स में दोस्तों यूबी पीसेस 2023 के लिए हम लोग उत्तर प्रदेश करेंट अफेर को कबर कर रहे हैं और यह सीरीच का तीसरा वीडियो है इससे पहले दो वीडियो आ चुकी है और उसका जो लिंक है इसी जानकारी प्राथ कर सकते हैं तो आई दोस्तों सुरू करते हम दोग पहला प्रस्ण हिर्दा योजना के तहर उत्तर प्रेश के कौन से सहर चुने गए हैं गोरखपुर लखनो मतुरा या वालनसी इसके लिए चाहरा अप्सन पढ़ लिए विरासत सहर विकास और विस्तार जिसे हम दोग हिर्दा की नाम जानते हैं इस योजना को वर्स 2015 में सुरू किया गया था और इसमें जो है देश के टूटल 12 सहरों को चुना गया था जिनमें आपका अजमेर, अमरिस्सर, अमरावती, बादामी, द्वारका, गया, कांचिकुरम, मतुरा, पुरी, वारनसी, वारंगाल और वेलंग कन्नी जो है चुने गये थे, इस प्रकार जो है उत्तर प्रदेश के दो सहर चुने गये हैं हिर्दा योजना के तहत, तो इसका जो ऑप्सन बी है वह सही है, आएते हैं अगला प्रास में लो, उत्तर प्रदेश के कितने सहरों में डिफेंस कॉल्डो नोड बन रहा, चार, पांच, छे या साथ, उत्तर प्रदेश के कुल छे सहरों जो है डिफेंस कॉल्डो नोड बन रहा है, जिन में अलिगर्ण, आगरा, कानपुर, चितरकोर, जहांसी और लखनौ है, यहाँ पर मैर प्रदर्शित किया गया है, आप इसे असानी समसकते है अलिगर्ण, आगरा, लखनौ, कानपुर, जहांसी और चितरकोर, टोटल जो है छे सहरों में डिफेंस कॉल्डो नोड बनाए जा रहा है, इसका जो ऑप्सन C है, वह सही है, उत्तर प्रदेश के किस मंडल में नंदी अभरण के अस्थापना की जा रही है, लखनौ, अलिग जहांसी या मुरादाबाद, आवारा पस्यों की संख्या, पस्यों की समस्या को जो है दूर करने के लिए उत्तर पर इसके मुरादाबाद जिले में मुरादाबाद मंडल में नंदी अभरण के अस्थापना की जा रही है, मुरादाबाद मंडल में कई जिले हैं, उन में से संभल जो जिला है अमरोहा है और आपका बिजनवर इन जिलों जो है नंदी अभ्यारन के अस्थापना की जा रही है उत्तर प्रेस में वर्तमान में जो कुल 18 मंडल है आप लोग कॉन बाक्स में आईगा कि मुरादाबाद में कुल कितनी जिले हैं इसका उत्तर आप लोग कॉन बाक्स में आईगा मुरादाबाद में कई जिले हैं जिनमें संभल ला है अमरोहा है और विजनवर यह जो जिले हैं यह मुरादाबाद के अंतर कर आते हैं आयते हैं अगला प्रस्म लो अंतराष्टी अविधा में दिवस कारिकरम का आयजन कहां किया गया ग्रेटर नॉड़ा, लखनौ, सिदार्थनगर या प्रयाग राज तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए पांच अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर के मदी जो है अंतराष्टी अविधा में दिवस कारिकरम का आयजन किया गया था और इसका जो आयजन है वो ग्रेटर नॉड़ा मिस्थित है वहाँ पर इसका आयजन किया गया है और इसमें 20 से ज्यादा अदिशनों की प्रत्निदी इसमें सामिल हुए थी इसका जो आप्सन ए है वस्सखाई है उत्तर प्रेश में ज्याविदा पार कितने जिलों में अस्थाप्ना की जा रही है इनमें आपका हापुड है बुलंद सहर है बदायों है और आपका मिर्जयापुर है मिर्जयापुर टोटल जो है चार जिलों में जैव विविता पार के अस्थापना की जा रही है उत्तर प्रेश के इसका जो आपसन ए है वस रही है उत्तर प्रेश विधान सभा चुनाव 2022 अंदर में यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिया गया है पहला जो स्टेटमेंट है इसमें कुल 47 माईलाव ने विजय हासिल की और यह जो चुनावा यह पांच चरणों में आज़ित किया गया था यूपी की 18 में विधान सभा के 23 में अध्यच 37 माँना बने और इस विधान सभा चुनाव में राष्टी लोगदल पाल्टी ने 6 सीटे जीते थी आपको पहचानना है काउंट सा जो विकल्प है वह सही है आपसन आप लोग खामने दिया गया है आप लोग आपसन पढ़ लेजे इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है उत्तर वे विधान सभा चुनाव में फुल टोटल 37 माईलाव ने विजय हासिल की थी उत्तर प्रवbear के साथ भारत के टोटल 5 लाज्यों जो है विधान सभा चुना आजित कीया गया थी दो हजार बाइस में उनमें आपका गुवा था मरीपुर था पंजाब था ऊत्तर अखन था और उत्तर प्रवश्म जो है विधान सभा चुना हाइजित कीया गया थे और उत्त्रवदी जो चुना आजित किया गया था वह पांच चल्डूम नहीं बलकि सात चल्डूम में आजित किया गया था और यह जो है दस फरवरिस लेकर सात उमाज तक यह चुना आजित किया गया था सात चल्डूम में इसका जो तीसरा statement बसा ही है यूपी की जो अठाम विधान सभा चुना हुआ थो 2022 में इसके पसाथ जो विधान सभा के अदेज चुने गए थे और वह 37 महाना चुने गए थे और यह है 23 में विधान सभा अदेज बने है इनकी जो विधान सभा जो सीट थी वह कांथपुर के महराजपुर की सीट थी 37 महा टीस प्रकार जो है इसका पहला स्टेट्मेंट है वह यहां पर सही है यहां पर आप लोग बहुत अप्सटन कर ले चिंप और यहां पर विधान सभाई चुनाव आज जित किये गए थे यहां पर सभी पार्टी ओं कि सबसेम भर कर आई है जो होग दिटान तो और आउट्अफ स्tag हमारा cars बांधेशा जिती है और वर्तमान के समर्थन मुल का समर्थन मुल कितना है हुआ है समंर्ठन मुलं कितना कि 320 रुपए फेरााऊ 324 रूपे कुन्त gotta'd या 325 रुपे फेरा प्रस्केस में वह कि यसे मुल्राइक टोतल हो गया a很好 गले उत्तर भारत जी आई-मौसाव का आएजल कहा किया गया लखनों प्रयाग राज वारानसिय गुरखपुर उत्तर भारत जी आई महुतसाव का जो आयोजन है वह है 16 से 21 अक्टूबर 2022 मद वारानसि के बाड़ा लालपुर के दिन द्याल हस्त कला संकुल में इसका आयोजन किया गया है यहां पर एक फैक्ट आपको नोट कर लिज बनारसि पान और लंगला आम जो है यह बनारस के जी आई टाइग है और यहीं पर उत्तर भारत जी आई महुतसाव का आईजन किया गया है इसका जो आप्शन सी है वह सही है आएते हैं अगला प्रस्म लोग कि पर देश का तराई हाथी रिजर्व देश का कौन सा एलिफें इसे अध्यूसित किया है और यह उत्तर प्रस्म लोग कि पर देश का दूसरा एलिफेंट रिजर्व है और देश का तराई हाथी रिजर्व इसका जो आप्शन बी है वह सही है इंडिया फूड एक्सपो दो जर बाइस का आईजन कि जिले में हुआ था प्रयाग राज लखनौ जिले में इंडिया फूड एक्सपो बिलाग का यजन किया था और इसका उध्घाटन है अमक मंत्रि योगी आधितनाथ ने इसका उध्घाटन किया था इसका option C है वह सही है प्रांस के सहयोग से उत्तर प्रस के जिले में solar power plant जो है अस्थाफित किया गया है तो यह जो option A है वह सही है, उत्तर प्रेस कितने सहरों को आकांची जिला कारिक्रम में सामिल किया गया है, 5, 9, 8 या 7, आकांची जिला कारिक्रम वर्स 2018 सुरू किया गया है, और इसमें उत्तर प्रेस के total 8 जिलों को जो है सामिल किया गया है, इन जिलों में सिदार्थनगर, बहराइच बलामपूर, चित्रकूट, चंदावली, आपका स्रावस्ति है, सोन भद्र है और फतेःपूर है टोटल जो है, आठ जिलों को सामिल किया गया है, आकांचे जिला कारिकरम में उतर प्रदेश के सबसे कम बिक्सित जिलों को बिक्सित करने के उद्देश से यह कांचे जिला कारिकरम सुरू किया गया है हो अभी付नी 2020 में निती आयोगनी रिपोर्ट जारी हैं सबसे अच्छा कांशी जिलाकी तो इसमें voken पर्थम शतान प्रतान के आजिए गया और यह रनंकिंग जारा है यह उत्तर्प्रेज के you टोटल आठ सहर हैं और यह जो रैंकिंग जारी किया थी टोटल 112 सहरों की रैंकिंग जारी किया थी जिसमें हरिद्वार जो है टॉप में रहा है कि इसकी इंडिया इंटरनेशनल सेंटर की अस्थापना कहा की गई थी ग्रेटर नोड़ा लखनाव वारानसी या गोरख डी विदेशी रोजगार के आउसरों को बढ़ावा देने के लिए इसकी इंडिया इंडिया इंडरनेशनल सेंटर जो अस्थापना की गई है वह वरानसी में की गई है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है उत्तर पुरुष देश में रामसर असलुक संख्या कितनी है आठ आज डेट है यह 6 अप्रेल डेट है और आप तक जो है उत्तर असलुक संख्या है आपके टोटल दस है और पुरुष देश में 75 है अगर परस्निया पुछ आता सब्सक्रीक रामसर साइट किस राज में है तो आपके तमिलनाड में है तमिलनाड के टोटल है और यूपी में दस है इसका जो अपनरी है वे सही है उत्तर प्रदेश राष्टी विश्विद्याले का नामकरण किसके नाम पर किया गया है महत्मा गादी राजिन प्रसाद बिन्वा अम्बेटकर दीन दयाल उपाद्या है तो उत्तर प्रदेश राष्टी विश्विद्याले जो प्रया योजना के अंतरगत वर्स 2022 देश में 26.29 करून से अधिक मानव दिवस रजित कर प्रदेश द्वारा देश में प्रथम अस्थान प्राप्त किया गया है प्रधान मंत्रे स्वारी योजना के अंतरगत सहरी पास विक्रताओं को रिंद वित्रण में प्रदेश को देश में प् इतना कि अस्थान पर है कुछ सफ साहर है करने रिए ऐन होते हैं, उन्हों को सरकार के तरफ से एक चोटा पेड़ान किया जाता है, प्रधान मंत्री स्वानित योजना में भी सबसे रिक जोरिन दिया गया है उसमें उत्रप्रेश दार सबसे रिक दिया गया है और इसमें भी उत्रप्रेश पहले स्थान पर आया है और अटल प्रेंशन योजना की रहत जो है सबसे दिया है और इसमें उत्रप्रेश का पहला स सही है इसका जो option टी है बस सही है यह आपकी परिष्छक लिए काफी उप्यूगी फैक्टर इसलिए यहाँ पर एकठा है यहाँ पर लिया गया है उत्तर प्रेश सरकार ने जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों की प्रसार को रोकने के लिए 10 तक अभियान कब सुरू किया 15 जुन 2022, 15 अगर्स 2022, 15 अप्रल 2022 या 15 जुलाई 2022 तो इसका जो सही आंसर है वह option C, 15 अप्रल 2022 को जो है 10 तक अभियान लांच किया गया है उत्तर प्रति सरकार द्वारा और यहाँ जल जनित और वेक्टर जनित बीमारियों की प्रसार प्रसार को रोकने के लिए किया गया था और यहाँ जो है 2023 में हाली में जो इसे फिर से सुरू किया जाने वाला है तो य यह लांच कब किया गया है पीसे जो है लांच 15 अप्रेल 2022 को शुरू किया गया है इसका जो ऑप्शन C है वह सही है आयते हैं अगला प्रसम नों उत्तर प्रेश का पहला गिद सनरचन केंद कहां अस्थापित किया गया है प्रयागराज महाराज गंज गोरकपुर या साजहापुर तो इसका जो सही आंसर है वो आप्शन B. महराज गंज में उत्तर प्रेस का पहला सं questionable के जो है अस्थापित किया गया है इसका जो option B है वह सही है शिल्क एक independence कहां अस्थापित किया रहा है वाराण से, लखना। सिदार्तन के जापियाग रहा है रेशब्स कारूबार को बढ़ावा देने के लिए कि इस А प्जेश करें लोग कलाओं वहा आष्थानी वेंजनों को प्रमोट करने के लिए उत्रप्रेस के संस्क्रित विभाग ने जो है रेडियो जैगोस इस्टेशन जो है लांच किया है तो इसका जो ऑप्षन भी है रेडियो जैगोस आयते हैं अगला प्रसम लोग पूर्वांचल एक्सप्रसवेक संदर में यहां पर दो स्टेटमेंट दिया गया है इसकी जो कुल लंबाई है वो तीन सुचालिस दसमलो आठ किलमेटर इसकी कुल लंबाई है और यह है आठ जिलो से होकर गुज़रेगा आपको बताना है काउन सकतन सही है केवल एक केवल द पूर्वांकी अमेठी सुल्तानपुर आयोध्या अमेटकर नगर आजमगर मउव और आपका गाजीपूर टोटल जो है नव जिलो सोकर जाएगा उत्तरप्रेस के पूर्वांचल एक्सप्रसवे आसा है आप सभी को बहुत को जाने को मिलाओगा वीडियो को प्रुदक धन जय ही जय भारत